नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हरियाणा में आम आदमी पार्टी का हाई वोल्टेज प्रचार अभियान देखने को मिला। Arvind Kejriwal को हरियाणा की मिट्टी का बेटा बताया गया। यहां Kejriwal किंग मेकर बनने का सपना सजाए बैठे थे, जो बहुत ही जोरदार तरीके से चकनाचूर हो गया है। आम आदमी पार्टी को भारी निराशा हाथ लगी है। एक तरफ बुरी तरह से हार के बाद Kejriwal सहमे नजर आ रहे हैं। उन्होंने अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को कमर कस लेने की हिदायत भी दी है, तो बिना नाम लिए कांग्रेस को उसकी औकात भी बताने की कोशिश की और कहा कि चुनाव को हल्के में नहीं लेना चाहिए। आज के चुनाव से सबसे बड़ी सीख यही है कि कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं रहना चाहिए। दूसरी तरफ swati maliwal ने Kejriwal के जले पर नमक छिड़कना नहीं, रगड़ने का काम किया है। swati maliwal ने आरोप लगाया है कि आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के वोट काटे हैं। Maliwal ने कहा कि सिर्फ कांग्रेस से बदला लेने के लिए हरियाणा में उतरे, मुझ पे बीजेपी एजेंट होने के झूठे आरोप लगाए, लेकिन खुद इंडी अलायंस से गद्दारी करके आईएनसी की वोट काट रहे हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर हरियाणा के लाल को इतनी बुरी नजर किसके लग गई और swati maliwal का आरोप कितना सही है। इसी पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले तो जानना चाहेंगे कि बुरी नजर किसके लग गई आखिर?
देखिए, बुरी नजर खुद की लगी है इनकी, इनके ऊपर कौन नजर लगा सकता है? इनकी खुद की लगी है, क्योंकि दंभ, अहंकार, नार्सिसिज्म है ना, मेगलोमैनियक हैं भाई साहब।
हम्म।
आप चले गए वहां, पिछले छह महीने से आपकी पत्नी सुनीता भाभी वो प्रचार कर रही है कि हरियाणा का लाल है, हरियाणा का लाल है, और अपने शहर में जहां आप पैदा हुए वहां जमानत जब्त हो। तो क्या क्रेडिबिलिटी है आपकी? आप तो ये कह रहे थे ना, देश की जनता तय करेगी कि मैं ईमानदार हूं या नहीं हूं।
हम्म।
तो हरियाणा वालों ने तो बता दिया, हरियाणा वालों के सबसे आप सर्टिफिकेट मिल गया, जमानत जब्त, आप करप्ट हैं, भ्रष्टाचारी हैं, क्योंकि आप ही ने मापदंड बनाया है कि चुनाव से फैसला होगा कि मैं कट्टर ईमानदार हूं या नहीं हूं।
हम्म। जी।
भाई आप सारी सीटों पे आप चुनाव लड़े, आप जेल से बाहर आने के बाद हर जगह आपने प्रचार भी किया, आपने प्रचार किया, आपकी पत्नी ने प्रचार किया, घूम घूम के आपने कहा कि मैं Kejriwal हरियाणा का लाल, नहीं करूंगा बवाल, हो गया खेल, जमानत जब्त हर जगह।
इमोशनल कार्ड भी खेलने की कोशिश की।
अब दिक्कत क्या है?
दिक्कत यह है कि हरियाणा में जो हार हुई है इसका इंपैक्ट दिल्ली के चुनाव पे होगा।
हम्म।
यही मामला फंस रहा है। ये swati maliwal भी राजनीति सीख चुकी है। केजरीवाल के साथ इतने दिन रहेगा तो राजनीति तो समझ में आ ही जाएगा। वो कांग्रेस पार्टी को पिन कर रही है कि तुम हारे हो केजरीवाल की वजह से, तुम्हारा वोट काटा है ये। कई कुछ सीटें ऐसी हैं जहां कांग्रेस पार्टी और बीजेपी का अंतर बड़ा टच एंड गो है, और उन जगहों पे अगर आप देखें तो आम आदमी पार्टी के को इतने वोट्स मिले हैं कि अगर आम आदमी पार्टी नहीं होती तो कांग्रेस जीत जाती।
तो कांग्रेस जीत जाती है।
आप ये समझ लीजिए, अभी तक तो पूरा रिजल्ट उसका जो है एनालिसिस नहीं आया, लेकिन सात आठ इस तरह की सीटें हैं, तो ये टच एंड गो हो गया होता, मालूम चलता दोनों बयालीस बयालीस के आसपास आ गए, बयालीस तैतालीस पे।
हम्म।
तो वो कांग्रेस पार्टी को पिन कर रही है कि तुम्हारे साथ गद्दारी की है इस INDIAalliance वाले ने, केजरीवाल ने, और हमको कह रहा है कि भाई हम बीजेपी के दलाल हैं, बीजेपी जीती है केजरीवाल की वजह से।
हम्म।
ये क्यों कहा जा रहा है? Because Congress party को ये याद रहे कि वो फिर से लोकसभा वाला वाली गलती जो है ना दोहराए। लोकसभा में क्या गलती की कांग्रेस पार्टी ने? आपने हाथ मिला लिया, कोई फायदा हुआ? नहीं हुआ। भारतीय जनता पार्टी का क्या हुआ? भारतीय जनता पार्टी साथ के साथ ही जीत गई, आपके साथ आने से कोई फायदा नहीं हुआ। क्यों नहीं फायदा हुआ? क्योंकि कांग्रेस पार्टी के जहां जहां उम्मीदवार थे, जहां जहां कांग्रेस पार्टी चार सात में से तीन सीटें उसने दी, तीन सीटों के ऊपर जहां जहां कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार थे केजरीवाल प्रचार करने नहीं गया। यह अजीबोगरीब गठबंधन है, क्यों नहीं गया ये भी समझ लीजिए। क्यों नहीं गया? वो इसलिए नहीं गया कि ही नेवर वांटेड कि कांग्रेस पार्टी जीते। बीजेपी से तो लड़ेगा ही लड़ेगा, लेकिन खतरा केजरीवाल को अपने एग्जिस्टेंस को लेकर के वो कांग्रेस पार्टी से, कांग्रेस पार्टी रिवाइव कर जाएगी, कांग्रेस पार्टी का कोई नेता खड़ा हो जाएगा।
हम्म।
और वो तो कन्हैया के भी प्रचार में नहीं गया। कन्हैया बोलता रह गया कि आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बोला नहीं तुम तो डेंजरस आदमी हो, तुम्हारे साथ हाथ मिलाने का मतलब तुमको जिताने का। तो जहां जहां कांग्रेस के उम्मीदवार थे वहां वहां आम आदमी पार्टी वालों ने कांग्रेस को वोट ही नहीं दिया।
हम्म। तो क्या लग रहा है कि अगली बार विधानसभा चुनाव दिल्ली में जब होगा?
अब अब देखिए, अब इसमें क्या है, इसका दूसरा पहलू समझिए कि केजरीवाल की राजनीति का चरित्र क्या है।
हम्म।
वो चरित्र यह है कि गठबंधन हम कर लेंगे, फायदा हम सब ले लेंगे और तुमको नुकसान पहुंचाएंगे।
यही करना चाह रहा था वो। तो तुम डाल डाल तो हम पात पात। कांग्रेस पार्टी वालों ने भी कहा अच्छा मेरा प्रचार नहीं करोगे तो तुम्हारे उम्मीदवार में भी नहीं है।
नहीं जाएंगे।
तो भारतीय जनता पार्टी सब जीत गई, आप कांग्रेस को बढ़ने नहीं देना चाह रहे।
हम्म।
तो आपने क्या किया? आपने खुद पहले हरियाणा में गठबंधन नहीं है कांग्रेस के साथ, ये ऐलान कांग्रेस पार्टी ने नहीं की थी।
जी।
आम आदमी पार्टी ने, गोपाल राय ने यह घोषणा कर दी थी कि हमारा सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के अंदर ही था, हरियाणा में तो हम अपने बदौलत जो है। और ये केजरीवाल घूम घूम के कह रहा था कि चाबी हमारे पास है, सत्ता की चाबी हमारे पास है,
हम्म। किसी की भी सरकार बने मेरे समर्थन के बिना नहीं,
नहीं बन सकते। तो सैनी साहब जो है वो सत्ता का ताला ही लेकर के भाग गए और केजरीवाल जो है हाथ में चाबी लेकर के घूम रहा है, कुछ हाथ नहीं लगा। अब कांग्रेस पार्टी ने इसे सीरियसली लिया है।
हम्म।
दो दिन पहले खबर आई, rahul Gandhi चेहरा होंगे, rahul Gandhi दिल्ली जोड़ो यात्रा करेंगे, rahul Gandhi 70 के 70 असेंबली सीट्स के ऊपर पदयात्रा करेंगे, rahul Gandhi अगले 15 दिन के अंदर 30 उम्मीदवारों का चयन करके फाइनल करेंगे। rahul Gandhi ने सीधे सीधे केजरीवाल को खत्म करने का, दिल्ली में राजनीतिक उनकी जो हस्ती है उसको मिटाने का पूरा प्लान बना लिया है। और अब जब कांग्रेस पार्टी वहां हारी है इस तरीके से, और ये जानते हुए कि आम आदमी पार्टी के वजह से नुकसान हुआ है, आप ये समझिए तो इसको तो कोई छोड़ेगा नहीं।
हम्म।
तो पहला इंपैक्ट कांग्रेस पार्टी का रुख, कांग्रेस पार्टी की साख, और कांग्रेस पार्टी अकेले जब चुनाव लड़ेगी और पूरी ताकत लगाएगी तो कहां ताकत लगाएगी? दलितों में, झुग्गी झोपड़ी में और मुसलमानों में। यही तीन एरिया तो है और यही Arvind Kejriwal का वोट बैंक है। यहां वोट बैंक कटा तो केजरीवाल हटा, ये दूसरा इंपैक्ट। तीसरी जो सबसे बड़ी चीज है,
हम्म।
ये जो हवाबाजी करता है ना देश के नेता, नेशनल लीडर, ये मोदी, ये वो, पब्लिक अब इसको लगेगा अरे हर जगह जहां जाता है हारी जाता है, ये सिर्फ बयानबाजी करता है। आजकल तो व्हाट्सएप पर चार बयान डाल दो कि हरियाणा में क्या कह रहा था, वो सब बीजेपी वाले सब इकट्ठा कर रहे हैं, चुनाव नजदीक आएगा तो वही वो चिट लिख के दे रहा था ना कि मैं चिट लिख करके दे रहा हूं कि सात के सात सीट बीजेपी हारेगी दिल्ली के अंदर में। तो आपकी क्रेडिबिलिटी गायब हुई है। आप सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के नेता हैं, दिल्ली के बाहर आपकी कोई साख नहीं है। जैसे तेजस्वी बिहार के नेता है, अखिलेश यूपी के नेता हैं, ममता बंगाल की नेत्री हैं, उद्धव महाराष्ट्र में सीमित हैं, आप भी दिल्ली में।
हम्म। जी।
तो ये जो हवा हवाई जो चलता है ना, मैं नेशनल लीडर है, नेशनल कन्वेनर, ये जो है ये डेंट लगा है और इसका खामियाजा दिल्ली के चुनाव में Arvind Kejriwal को बहुत महंगा पड़ने वाला है। और ये आप ये समझिए कि भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में जो हार रही थी जीत गई।
हम्म।
अब दिल्ली के अंदर भी कार्यकर्ताओं का जोश किस तरीके से हो, तो जो मोराल जो है वो कार्यकर्ताओं का जो बढ़ेगा, तो ये भी केजरीवाल के लिए बड़ा नुकसान होगा।
हाई हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
तो हरियाणा में अकेले जीत का दम भर रही आम आदमी पार्टी को जोरदार झटका लगा है। केजरीवाल के खाते में एक भी सीट नहीं आई, जिसने केजरीवाल की बेचैनी बढ़ा दी है। अब केजरीवाल को डर सताने लगा है कि कहीं यही हाल दिल्ली के विधानसभा चुनाव में ना हो जाए। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।